मुंब्रा देवी को नमन करते हुए शिद्धी मिनाई जी को प्रणाम करते हुए ये अटल से तू मुंबई करों को देश के लोगों को समर्पित कर रहा हूँ देश की माताओं बहरों बेटियों के ससक्तिकरण की जो गारंटी और जो गारंटी मोधी ने दिये ना उसको महरास्ट्रा सरकार भी आगे बढ़ा रही है विक्सित भारत के निर्मान के लिए भारत की नारिशक्ता का आगे आना नेत्रुत्व करना उतना ही आवशक है मुंबई आणि मुंबई उपनगरातून मोठ्या संखेने उपस्तित सर्वाना माजा नमश्कार आज का दिन मुंबई और महरास्ट्र के साथ ही विक्सित भारत के संक्रप्र के लिए बहुत बड़ा बहुत अहित्यासिक है आज विकास का ये उत्सव भले ही मुंबई में हो रहा है लेकिन इस पर पूरे देश की नजर है आज दुनिया के सबसे बड़े श्रीव भीज में से एक ये विशाल अटल से तू देश को मिला ये हमारे उस संक्रप का भी प्रमान है कि भारत के विकास के लिए हम समंदर से भी टकरा सकते हैं लहरों को भी चीए सकते हैं आज का एकारकम संकल्प से सिद्धी का भी प्रमान है मैं 24 दिसंबर 2016 का दीन नहीं बूल सकता जब मैं मुंबई ट्रांस हारवर लिंग अटल सेतु के सिलान्यास के लिए अहां आया था तब मैंने छत्रपती सिवाईजी महाराज को नमन करते हुए कहा था कि लिख कर रखिये देश बड़लेगा भी और देश बड़ेगा भी जिस व्यवस्ता में सालों साल काम लटकाने की आदत पड़ गई थी उससे देश वास्यों को कोई उमीद बची नहीं थी लोग सोगते थे कि उनके जीते जी बड़े प्रोजेक्ट पुरे हो जाएं यह मुश्किली है और इसलिए मैंने कहां था लिख कर रखिये देश बदलेगा और जरूर बदलेगा यह तब मोदी की गारंटी थी और आज मैं चत्रप्रती सिवाजी मारात को फीर नमन करते हुए मुम्रा देवी को नमन करते हुए सिद्धी मिनाई जी को प्रणाम करते हुए यह अटल से तु मुंबई करों को देश के लोगों को समर्पित कर रहा हूँ कोरोना के महा संक्ट के बावजूद मुंबई ट्रांस हारबर लिंक का काम बहुत पुरा होना बहुत बड़ी प्लब्दी है हमारे लिए सिलान्याद, मुमिपजान, उद्गाटन और लोकारपन सिर्व एक दिन का कारकंबर नहीं होता नहीं है मिडिया में आने के लिए और जन्ता को रियाने के लिए होता है हमारे लिए हर प्रोजेक भारत के नव निर्मार का माध्यम है जैसे एक-एक इड से बुलंद इमारत बनती है वैसे ही ऐसे हर प्रोजेक से बव्य भारत की इमारत बन रही है साथ क्यों आज यहां देश के मुंबई और महरारत के विकास से जुड़े हुए 33,000 करोड रुपे के प्रोजेक का सिलान्यास और लोकारपन हुआ है यह प्रोजेक रोड, रेल, मेट्रो, पानी जैसे सुविदाओं से जुड़े हुए है आज व्यापार जगत को मजबुती देने वाली आधुलिक भारत रत्नम और नेस्ट वन बिल्डिंग भी मुंबई के लिए को मिली है इसमें से अधिकतर प्रोजेक तब सुरू हुए थे जब महराष्ट में पहली बार डबल इजी के सरकार बड़ी थी इसलिए महराष्ट में देवेंद्र जी से लेकर के अब एकनाथ सिंदे जी अतीच पवार जी तक पूरी टीम के प्रयासों का परणाब है मैं उन सब को बदाई देता हूँ मैं आज महराष्ट की बेहनों को भी बदाई दूगा इतनी बड़ी तादाद में महिलाओं का आना इन माताओं बेहनों का हमें आशिरवाद देना इससे बड़ा सवभा के क्या होता है देश की माताओं बेहरों बेटियों के ससक्थिकरण की जो गारंटी और जो गोरंटिम मोदी ने दिये ना उसको महराश्टा सरकार भी आगे बढ़ा रही है मुख्यमंत्री महिला सक्षमी करन अभ्यान नारी शक्ति दूत अप्रिकेशन और लेक लाड़ की योजना ऐसा ही एक उत्तम प्रयास है आज यहां इस आयोजन में हमें आशिरवात देने के लिए इतनी बड़ी संख्या में हमारी माता बैने और बेटिया आई हुई है विक्सित भारत के निर्माण के लिए भारत की नारी शक्ता का आगे आना नेत्रुत्व करना उतना ही आवश्चक है हमारी सरकार का निर्मतर प्रयास है कि माता और बैन और बेटियों के रास्ते में आने वाली हर रुकावण को दूर करें उनकी जिन्दी की आसान बनाए जिन्दी की आए भारत के लाआओ को प्रयास है